अब हम नेक्स पॉइंट पर आगे अगे आपको यहां पर दो लाइन ओर इंस पास हो रही होगी और उस लाइन का गिवन होगा डारेक्शन रेशू या डारेक्शन को साइट दोनों से आपको वरकिंग सेम हैं कैलेक्पलेशन दी से भी होगा सब्सक्राइब कर लेना है तो उसके बाद इसके जो सब्सक्राइब करने को आएगा तो क्या है आप यह हमारा कार्डिजन शला में तो यह मैं लिन आपकी लुएन ती D1 and C1 and A2, B2 and C2 are the direction ratio, directions ratio of line L1 and L2 respectively. respectively respectively, respectively. आपको यहापपर, एंगी काई पाइड़ा यूश्क रेंगे, the formula will be cos theta is equal to A1 A2 plus B1 B2 plus C1 C2 upon root A1 square B1 square plus C1 square and root A2 square plus B2 square यहां पर यूज करेंगे तो यह हमारा एक्यूट हो जाएगा हमने यहां पर मॉड यूज किया है जो हम से इनिशेली हम आपकर सब्सक्री में हम दो लाइन की बीच में आंगल फाइंड़ करते हैं तो यहां पर जाता है आप पर सकते हैं अगर इसमें आपको साइन फाइंड आट करना है तो हम आइनिटिटी से सबस्क्राइब तो अबार सकते हैं और आपको आपको डारेक्शन डेशु के प्लेस फर अंग्ल दिखेंगे फ अलगे से इनौत्य आफ इंस्टेट केफ इंस्टेट और सिग्ष डारेक्शन डेशु कि प्लेस में इन दीर instead of direction issue of like L1 and L2, direction cosine are given, L1, M1 and L2, M2 and L2, direction cosine are given, direction cosine are given of a line of line L1 and L2, line L2, respectively. तो प्रीटिवली क्या होगा? अवान प्रमुला जहां पर A1, A1, M1, L1 आजाएगा, B1 पर M1 आजाएगा और C1 पर L1 आजाएगा, ठीक है? तो यहां को तो ध्याँ रखे है कि हमारा जो कॉल सीटा होगा, हो जाएगा, L1, L2, M1, M2 and L1 and L2, पहुत सिंपल क्लास फॉर्मला है, जाते हैं बहुत इसी है, अपन यहां बीचे लिखेंगे, L1 square, M1 square, L1 square, L1 square, L2 square and M2 square and M2 square and M2 square, तो प्रीक है, अपना थेपाँ जाएगे, इन दोनों की जो वार्यास हो जाएगी, क्यों क्योंकि होता क्या है, L1 square plus M2 square plus M2 square is equal to 1, हम यह दोनों जो root से होन हो गया है, तो यहांपर क्लास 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 की वैलीई आ जाएगी, सब्सक्राइब करें तो आपने कर दो केस फॉर्म होगे कर रहेगा कि तू लाइन्स आप परपेंडिकुलर है तो कंडिशन क्या फॉर्म होगी यहां पर कॉस्ट नाइंटी की वैलुफा जीरो हो जाए जो हमारा फॉर्मुला था आप तीन के वहले लिए जीरो होगा क्रोस्ट इपलाइब करेंगे तो आप कर्डिशन मिलेगी एवान एटू एटू एड बीवन बीटू प्लस इवन सी ठीक है अगर अगर दार्रेशन को साइंगे तो क्या होगा तो जाया का लगने टू प्लस इक तो इस केस में हमें क्या करना है अगर आपको लिनियर है तो क्या कंडिशन होगी पिर हम अब ही मैंने जब तुटीन और आपका कैया था कि अगर अगर आपको कोई भी दो लाइन है तो उसमें तो यहां पर दो लाइन है और यहां से रिंपीट हो रही है रिंपीट यह होगी कि a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 आपको लर्न कर लेना है तो अगर आपको एक्वेशन ओफ लाइन गिवन है और आपको थीटा फैंड आउट करना है तो वेल दा क्माइशन कrem लाइन वेभेशन अव दा क्नव रोपे लाइन लगता है टो अपको एक्वेश्न है पहले बेक्तर तो यहां पर यहां पर लिका यहां पर आपको लेना है ऑगर आपको अगर आपको आपको दिये गए हैं तो आपको करेंगे करा दूँगा नीची आप लिखेंगे बीवन वक्तर का मागनिट्यूट यह आपको देगा थीटा अगर आपको लाइन गिवन है एक्स माइनस एक्समन अपॉन एवन आपकी एक्स माइनस एक्स टू अपॉन एटू आपको यहां पर जो आपका कॉस्थीटा आएगा वो आएगा जो आपका आपको लाइन की डायरेक्शन की मदद से क्योंकि जो लाइन के जो डायरेक्शन की रिस्पॉंसबल होता है डायरेक्शन को साइन चीक है तो यह आपको हो जाएगा इसको पता होना चाहिए यह बहुत कॉस्थीटा इसको पता होना चाहिए यह बहुत बात है एक लाइन के वन है लाइन फॉर एक्जामपल दो पॉइंट से पास हो रही है एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब को साइन तो आपने इस दो पॉइंट के डिस्टेंस डिस्टेंस से अब सब्सक्राइब किया चाहिए एक बताना चाहिए लाइन के अंदर को उनिक होता है लाइन इंट जाती है इसके infinite set बनते हैं आपने उस लाइन के अंदर दो पॉइंट लिए अब दो पॉइंट तो आप कुछ भी ले सकते हो तो उन दो पॉइंट से तो डायरेक्शन रेशू मिलेगा ना तो डायरेक्शन रेशू को जो सेट है वो भी चेंज होंगे तो आप लाइन से आप रेशू रेशू से आप को साइन प्याइब लिंक है लाइन और सॉरी पॉइंट डायरेक्शन रेशू एंड रेशू को साइन क्लेर तो डायरेक्शन रेशू के में थोड़ी सी आपको बहुत अच्छी जाना चाहिए त्रिडी जोमेट्री में तभी यह आपको बहुत इसी लेगे नहीं है तो आपको डायरेक्शन को साइन है यह आपको एंडल देगा कि एक्स वाइज से क्या एंगिल बन रहा है उसको आप कॉस के साथ लेते हैं बन जाएगा डायरेक्शन को सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो यह हमारी बहुत कॉंसेप्शियल बात थी इसको आप सब्सक्राइब करें अब क्लाइब करना है तो यहां पर जो फॉर्मला है फॉर्मला है थीटा इस एक्वल टू बीवन वेक्टर डॉट वीडू वेक्टर अपन बीवन का माइट्यूट अट्वाइट ब्लीटू का मैंडियों ठीक है एंड इस यहां पर एवन अपने टू एवन एटू लिए टू ब्लास लीवन बीटू सीवान रूट एपन रूट यहां पर बी क्या है आई इस एक्वल एप्लस लैंडा बी तो यह बीटू आप यहां पर प्रेस करेंगे तो पर एप रही सब्सक्राइब आप एक पर समझ आएंगे उसके पास सिंपल क्याक्यों आप क्याक्यों आप आप खुदी कर सकते हो तू के ठीक है यह हो गया डॉट बीटू याफ यह थ्री आई प्लस टू जे प्लस शिक्स के ठीक है अपॉन बीवन का टू प्लस प्लस घ्रेंगे native हिसा को लिए जेको जेसे के को के से आपको मुटिप्लाइब है कि हम लिख देना है तो वां त्रीज़ा थिरी टूटू जाफ फोर एंड सिक्स्स तूज़ा त्वैल अपन नीचे आपका ये फोर फोर वन नाइन नाइन बता आप मिलेगा थिरी ठीक है और यहां पर आपको अगर नाइन फोर थर्टी सिक्स तो सिक्सेंट पोर फॉर्टी ओर नाइन फोर थिए पोर नाइन फोर निवन इस एकुल तो फॉस्टी आपको टॉट्टा पाइंट अगना है इंटा क्या हो गया कॉस्ट इन वर्ट नाइन इंटीन अपन टुन्टीवन इस इस दा फाइन आपको यह एल लिगा जो मैने पॉइ को शनको सौलगे एंटे यहां पर आजाएं यहां फ़र्म लिखें पहले ओन आ कोवा एवन एटू बीवन बीटू इन्टू थीवन रूट ईपन रूट एवन स्क्वार बीमन इस्क्वार शीवन स्क्वार एंदी डूशुआइट चिक है आपको 3 x 1 5 1 & 4 x 2 टीक है अपॉन रूट यहां पर 9 25.4 16 3 का स्क्वाइर प्लेस फाइफ का स्क्वाइर एंद 4 का स्क्वाइर 1 का स्क्वार 1 का स्क्वाइर 1 का स्क्वाइर 2 का स्क्वाइर एक ऐगा 3 5 8 3 5 8 8 8 16 16 नीचे यहां पर आपका आएगा 9 25 & 16 25 16 41 41 or 950 यहां जाएगा रूट 50 25 5 root 2 हो जाएगा 1 plus 1 plus 4 root 6 तो 16 5 root 2 multiplied by root 6 4 to the 8 8 5 is clear 4 to the 6 16 आप इसके बाद इसको हम 960 5 है तो 168 122 फिर से आपको मैं जाएगा पूरोट दो 16 हो गया है अपर 5, so 12 12 मत्ब की 4 root 2 हो जायागा 12 4 2 root 3 16 अपॉर 5 2 2 root 3 या तो हो गया 8 अपॉर 5 root 3 चीक है 1 जा 2 जा 8 root 5 और ट्राइस की वैल्वी आ रहे हैं कोस थीटा थीटा आपको मिलेगा कॉस इंवर्स लेट अपॉन फाइब रूट स्री प्लास विडिस दांसर अपलास अब यहां पर एक नेक्स पॉइंट आ रहा है उसे बोलते हैं स्क्यू लाइन रही आपको फॉस्ट प्लेंट प्लेंट में लाइक कर रहे हैं और और नाइन वह एक प्लेन में नहीं है और और कंडिशन किया है बोट लाइन डाट मुस्ट भी नॉट पार्लल नॉट इंटेक्ट टीक है तो यह स्कुलाइन लिखे तो इस प्लेन इस प्लेन में नहीं होगी ठीक है तो इसके बाद एक क्लास कंडिशन हमने आपको कोई भी आपको दो लाइन की इक्वेशन है ठीक है तो आपने लाइन लाइन और आपको चेक करना है तो एक प्लेन में लाइन कर रही होगी मतलब लाइन कैसे होंगी को प्लेनर होगा अगर इस दो इस प्लेन पर कट कर रही है तो ओविस्टी दो लाइन कैसे होंगी को प्लेनर होगी इस पर इंटर्सेक्शन के लिए आपको यह दो कंडिशन फॉलो कर रहा है आप यह दो दी एक्मिशन अप्लाइन को इस फॉर्म में एक अपली है इसके बाद एवन वी वन दस नॉट इपल टू एटू पी तो फूस्टी टू फॉस्टी टू पस्टीशन और यह जो डिटर्मिरेट है एक्स टू माइन एक् इंडर्सेक्शन ओफ दू लाइन उके मतलब यह भी शो करेंगा कि लाइन कैसी है अच्छा अब अगर दो लाइन ने प्रूफ करना है कि इफ टू लाइन सार्प लेंगर यह बात यह में नहीं है कि जो दो लाइन स्कूप लेनर है एक यह आपकी दो स्टेट लाइन है मैं जो डिटर्मिरेंट है जो आपने यहां पर देखा इसकी एक लाइन होगी वैल्यू एस इस इक्वल टू जेरो आएगी चिक है अगर पार्लेल है तो यह दोनों चीज़ें क्या होंगी इक्वल आजाएगी और इंटर्सेक्शन के लिए दस नोट इक्वल आएगी क्लास प् प्लेटर और पार्लेल है तो एवन डीवन सीवन इस तुमें इस इक्वल टू एटू इस टूबी तू इस टू इस टू सेट्वकल आपको अगर करेगा कि अगर कुछ आओड तो लाइन सार इंटर्सेक्टिंग तो आप इन तर आपको इन कंडिशन से क्विल कर सकते हैं एक लिए इसके लिए हम आपको पहले फॉर्मला जोर आ रहे हैं कि लाइन है इनकी शॉर्टे डिसंस क्या हो कि इसको कैसे पाइंड करेंगे करेंगे इसके फॉर्मला में आपको दूंगा और शॉर्टे डिसंस बिट्वीन टू इसकी लाइन तो उसके दो फॉर्मला जाम आपको देन कुछ इसे आपको इसमें एक्स्पेंड भी करेंगे क्लास सब्सक्राइब करेंगे तो इसके लाइन आपकी इसक्यू है मतलब यह दियार नौन बोटेलर दो डिफेंट डिफेंट प्रेंपर लाइन आपकी लाइए दोनों को जॉइन कर देखा है तो जो कई की होगा क्लास के लिए लिए जो यहνे इसमें कि तक कि आप चाहिए पर समझगे ऐस नाइंट को प्लेन पर नहीं है और यह समझते हैं रहे हैं और दो डिफिर्ट आप जिसे फर अफिल रिये रूम है ये सीष्ट पर लां एक तरह से मैं एक मैंने सलिए यह दो आपकी प्लैंस आप नहीं और इसेटिक दूनों अलग अलग जा रहे है यह लाएं एक मेने cuma करेंगे यहां से यहां पर करेंगे तो अब इसके मैंने यहां पर राइटी मैंने बनाके यहां को फाइंड करना है शॉर्ट डिस्टन्स उसके लिखा दो लाइन लिखा पहले वक्तर फॉर्म में सब्सक्राइब लाइन प्लस मुड़े थिए तो इसके इसमें पता अब इसके इसमें पता होना चाहिए आन पासिंग पॉइंट और बीवन एक वेक्टर जिससे यहां यहां अब बन दियरेक्शन है वहीं वंटर की डिरेक्शन है ऐसी आटू में देखिए एक टू पासिंग एक पॉइंट कर लिया कि आपका यह पॉइंट रहा है इसका आपकी अंडरस्टांडनिंग लिए ठीक आप सबस्वाद जाएं कि एक पॉइंट यहां पर है जिसका पोजीशन वेक्टर है तो अगर हम फॉर एक्जामपल स्टी वेक्टर फाइंड करते हैं तो यह हो जाएगा एक टू माइनस वेक्टर ठीक है तो आपने अपने अपनी अन्डर्ट लिए क्रीटू पर लेक्रास करेंगे पिर डॉट लगा पर टॉट है एक टू माइनस एंगाए अपान माइनिट्यूट ओफ बीवन क्रॉस बीटू यह जो आपको देगा यह आपको दोनों स्क्राइब कर लेना है इस इस फर्स फॉर्मुला अब आप आपको लर्न करना लानिंग बहुत हिपोर्टन है अब इसकी शुर्ट डिसन्स क्या होगी आपको यादा रहाओ अब आपको रूट के अंदर इसको अब लग कैसे करेंगे सब्सक्राइब से बीसी बीसी सी एए बी चीए बीसी सी एए भी पहले आपके बनाये इसको आप यह कार्टीजिन फॉर्म में आपको इस फॉर्मिले से देहिए त्राइल करते हैं और इसको बचाते हो कि आपकी प्वारी सिवाथ रहे स्क्रीज के बाद मैंने यह तो आपने बनाया है इसकी मैंने आले बनाये एक एक गया प्रक्लेट बनाया है पीक्यू के लों तो क्या है यह आपकी दो लाइन थी स्क्यू और यह जो मैंने बीच में आप इमाजन करें कि बीच में लाइन है तो यहां पर एक बैक्टार रहे जो दोनों से क्या होगा दोनों से आपका तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह बीच्टार की आजाएगा तो जो तो पिक्म वेक्टर आएगा डा टैशंसे बिएवन ख्राउस भी तूब यहां पर हम ग्राउस प्रड़क्ट में जब मैंने आपको ख्राउस प्रिंक किया था तो यहां कि क्रॉस क्या होता है दो वेक्टर आप दो एक बना और आपने एक पक्र आ लिया जो इन दोनों से परपेंडिकुलर है तो जो एक रौस भी इसको रिपेजर करेंगा ये वेक्टर घ्रेंड़ पता है और ये वक्टर दोनों से क्या है तीक है तो अब आप यहां पर आजाएगे इसमें ये भी वन क्या है तो पीक्यू क्या है तो पीक्यू क्या होगी तो पहले लिखने नहीं पर कि जो आपका यह आया क्रॉस प्रोडेट की कॉंसेप्स से आ गया है ठीक है अब इसके पीक्यू की एक्वाट अच्छा अब पीक्यू के अलों मैं लिया एक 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 मैं यूनिट वेक्टर लिया तो अब इसका जाओगा अपने क्याप आपका आएगा बीवन क्रॉस भी वीटू अपॉन जांग निजू मैंने क्वेक्ट के अपट प्युक्तॡ यह हो जबर इन्टू आप यह होखता है वैं अप्स्कारव त chiar इसके वह बडाएगा है अब वो जो डी होगा आप यह में लाइन जो है वापको अब को यह है कि जो माणिटीट उप शॉर्टर मालब जो डी की जो स्मॉल डी की वैल्यू होगी है यह स्मॉल डी की वैल्यू स्टी वेक्टर जो है स्टी वेक्टर का जब आप बनाएंगे प्रोजेक्शन ओन लाइन पी क्यू ठीक है प्रोजेक्शन ओफ एस्टी अलों डारेक्शन ओफ लाइन पी क्यू डाट इस एक वेल तू मागनिट्ट्ट उफ शॉर्ट डिस्टिस बिट्विट्विन तू लाइन आपको थोड़ी सी इकने माइन में रखना है ठीक है इसके लिए जब आप प्रोजेक्शन वेक्टर जो हमने आपको एक्स्ट्रेंट किया है जो आपके भूप में दिया है अगर आप टली करेंगे तो यहां पर एक कॉंसर्ट आ रहा है कि मागनिट्यूट ओफ मागनिट्यूट ओफ शॉर्ट इस शॉर्टिस शॉर्टिस इस इस मागनिट्यूट वोगा वोडी जो चीज़ है वह मैं आप लिख रहा हूँ इसको मैं सन्माद करूंगा ठीक है इस एकवल टू इस इक्वल टू बैस प्रोजेक्शन projection of st right along on the direction of line pq vector ठीक है तो st का जो projection होगा वो st की line पर st की line में जो आपको st की projection मिलेगा स्थे के line में और लोग इंदे रिख्यों और टीके कि वोगा ठीक है तो आप इस फॉमले से इस फॉमले से बिक क्या जाएगी डी मत्रा पीक्यू पी क्या जाएगी इसकी कोस थीटा क्या है थीटा क्या है थीटा क्या है वो पिर उसकी बार मैं मैंने यहां से स्टार्ट हो रहा हूं ठीक कर आप यहां समझना है चीज तो फ्रॉसा सीक्वेंस चेंज हो रहा है पीसा भ्यान दीजिएगा इसके बाद मैंने आपकों यहां से स्क्वेर क्या है अच्छा वियर थीटा इस दा आंगल झाल